ओके, तो अगर आपने मेरा 5 मंथ्स Challenge Series को एक्सेप्ट किया है NEET 2025 क्रैक करने के लिए, तो इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ दिसंबर के टारगेट के बारे में, शेड्यूल के बारे में, और साथ ही साथ 14 डेज का एक Challenge होगा ताकि आप प्रॉपरली स्टडी कर पाओ। तो ये कैसे करना, स्टडी कैसे करना, सब कुछ बताऊंगा। टारगेट क्या है, चलो सब कुछ बताता हूँ। तो अगर आपने मेरा Challenge वाला वीडियो नहीं देखा है तो जाके देख सकते हो, उसके अकॉर्डिंग इस Challenge को Follow कर सकते हो। तो सबसे पहले अभी आप सबके लिए 14 डेज का Challenge होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो अभी प्रॉपरली स्टडी नहीं कर पाते हैं। तो प्रॉपर स्टडी के लिए, स्टडी our को इंक्रीज करने के लिए इस Challenge को आपको Follow करना होगा। रेगुलर बेसिस पे आपके जितने भी प्रॉब्लम्स है, यानी कि एडिक्शन, डिस्ट्रैक्शन, जिन सब चीज़ों में टाइम वेस्ट करते हो उसको ना लिखो हर रोज, उसका सॉल्यूशन क्या है वो भी लिखो। अगर मेरा हेल्प चाहते हो तो मेरा मेंटरशिप प्रोग्राम ले सकते हो, जिसका डिटेल्स आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा आज। तो यहाँ पे ना आपको इस चीज़ पे काम करना जरूरी है। एडिक्शन, डिस्ट्रैक्शन, किसी चीज़ में टाइम वेस्ट करते हो, अगर ये सब चीज़ ठीक नहीं हुआ तो आपका टाइम वेस्ट ही होगा। इस पे सबसे पहले तो काम करना है रेगुलर। आप जहां जहां टाइम वेस्ट करते हो हर एक घंटे का हिसाब करो कि कितना टाइम पूरे दिन में इधर उधर वेस्ट करते हो, तभी उसको ठीक कर पाओगे। मेरे टेलीग्राम चैनल पे ऑलरेडी मैंने ट्रैकिंग के लिए सब कुछ प्रोवाइड कर रखा है पीडीएफ, तो उसको डाउनलोड करके प्रिंट आउट कर लो। उसी के साथ रेगुलर बेसिस पे आपको स्टडी हैबिट बिल्ड करना होगा। इसके लिए आपको प्रॉपर माइंडसेट पे काम करना होगा। जैसे कि मैंने Challenge वाले वीडियो में बोला था कि लास्ट के कुछ दिनों में अपना माइंडसेट बिल्ड कर लो, लेकिन अगर फिर भी बिल्ड नहीं हुआ है तो रेगुलर बेसिस पे अपना माइंडसेट बिल्ड कर लो रीजन को याद करके। उसी के साथ स्टडी हैबिट आपको बनाना जरूरी है। रेगुलर बेसिस पे स्टडी our को इंक्रीज करने की कोशिश करोगे, कंसिस्टेंटली तो स्टडी करना ही है। आपको क्या करना है, अभी जैसे पहले दिन आप क्या करोगे, एक टाइम चूज करोगे, मॉर्निंग स्लॉट, उसी टाइम पे आपको पढ़ना है पहले दिन। दूसरे टाइम पढ़ने का मन ना करे कोई दिक्कत नहीं, आप सिर्फ मॉर्निंग टाइम पढ़ोगे और इवनिंग टाइम में थोड़ा बहुत पढ़ लोगे। ये धीरे धीरे आपको चेंजेस करते रहना है, इसी तरह से आप इंप्रूव कर पाओगे। एक दूसरा वीडियो मैं दूसरे वाले चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा इसके रिगार्डिंग। तो फिलहाल आपको स्टडी हैबिट पे काम करना जरूर, रेगुलर स्टडी करना है और धीरे धीरे स्टडी our को इंक्रीज करना है। और अभी जो स्टार्ट करना है बिल्कुल ईजी चैप्टर से करना है, कौन सा चैप्टर करना है आगे बता दूंगा। उसी के साथ आपको जो है आवरली ट्रैकिंग करना है, यानी कि हर एक घंटे क्या क्या कर रहे हो, क्या पढ़ रहे हो, उसको आपको हर एक घंटे का ट्रैक करना है। इसके लिए आपको डेली टारगेट सेट करना जरूरी है। डेली टारगेट भी आपका आवरली होना चाहिए। ये चीज आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल ही जाएगा, लेकिन टारगेट सेटिंग कैसे करना है पूरा एक डिटेल वीडियो लेके आ जाऊंगा। उसी के साथ आपको नेक्स्ट 14 डेज तक पूरा प्रॉपर Discipline मेंटेन करना है, यानी कि एक एक टाइम आपका फिक्स रहना चाहिए। स्लीपिंग टाइम, उठने का टाइम अगर ठीक नहीं है तो थोड़ा थोड़ा करके चेंज करो। अगर आप 8-9 घंटा सोते हो तो कल थोड़ा कम सोने की कोशिश करोगे, अगर लेट सोते हो तो थोड़ा कल जल्दी सोने की कोशिश करोगे। इसी तरह से आपको टाइमिंग फिक्स करना है, ठीक है। ये चीज़ फिक्स नहीं करोगे, Discipline नहीं रहोगे तो पॉसिबल नहीं है। मैंने पहले ही बोला था अगर Challenge Series Follow करना है तो आपको इन सब चीज़ों पर काम करना जरूरी है। उसी के साथ आपको रेगुलर ट्रैकिंग करना ही है। ट्रैकिंग में बहुत सारी चीज़ें हैं, चैप्टर्स कंप्लीट हुआ, चैप्टर से रिलेटेड आपने क्या क्या टास्क कंप्लीट किया उसको ट्रैक करना है, प्रोग्रेस ट्रैक करना है, मिस्टेक नोटबुक में मिस्टेक काम करना है, और भी बहुत सारी चीज़ें। ट्रैकिंग के लिए जितना चीज़ें है और भी मैं प्रोवाइड कर दूंगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर। उसके लिए आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है। उसी के साथ आपका रीज़न क्या है नीट क्रैक करने का, तो आपने रीज़न लिख लिया होगा पहले ही। उसी के साथ उस रीज़न को रेगुलर बेसिस पे उठते ही लिखना है, पढ़ना है, यानी कि ये रीज़न है, मैं इस वजह से नीट क्रैक करना चाहता हूँ, आज का दिन मैं इसी वजह से शुरू करूंगा। हर रोज आपको ये करना है। और उसी के साथ अर्ली मॉर्निंग थोड़ा बहुत उठते ही आपको जो स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस करने हैं और भी थोड़ा बहुत कुछ चैलेंजेस मैं प्रोवाइड कर दूंगा स्टडी our को इंक्रीज करने के लिए, एक टारगेट प्रोवाइड करूंगा, तो उसके लिए टेलीग्राम चैनल पर तो आपको सब कुछ मिलता रहेगा। बट रेगुलर बेसिस पे आपको पाँच दस मिनट करके स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करना है, मेडिटेशन करना है और अच्छा खाने पीने पे ध्यान रखना है। और स्टडी और भी अच्छे से करने के लिए स्टडी हैक्स वाले वीडियो को देख लो, टेन हैक्स मैंने बता रखा है, उसको अप्लाई करोगे और भी जल्दी से जल्दी स्टडी कर पाओगे। तो सबसे पहले वीक वन के टारगेट की बात कर रहा हूँ। तो वीक वन में आपको लिविंग वर्ल्ड से स्टार्ट करना है। पहला चैप्टर आपका जो है इसमें आपको दो दिन लग सकता है। आपका सोर्स क्या होने वाला है आगे बताता हूँ, बट कौन से बिल्डिंग पे फोकस करना है। उसी के साथ स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स, ये आपको जो पाँच दिन लग सकता है, क्योंकि ये आपको डिटेल वैसे ही अच्छे से समझना जरूरी है। ये आप कर लोगे उसके बाद बाकी चैप्टर अच्छे से समझ में आएगा। तो ये दोनों आपको जो फर्स्ट वीक में करना है बायोलॉजी से। उसी के साथ आपको जो केमिस्ट्री में इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री से आपको पीरियोडिक टेबल करना है। ये बेसिक्स के लिए इंपॉर्टेंट है, तभी आपको इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री और भी अच्छे से समझ में आएगा। इसमें आपको तीन से चार दिन लग सकता है या फिर पूरा वीक ही करोगे, कोई दिक्कत नहीं है। उसी के साथ आप फिजिक्स के लिए बेसिक्स मैथ्स स्टार्ट कर देना। इसमें आप चाहो तो दो तीन दिन लगा सकते हो या फिर पूरा वीक ही पढ़ोगे, कोई दिक्कत नहीं है। फर्स्ट वीक ज़्यादा नहीं पढ़ना है, बट आपको स्टडी हैबिट बिल्ड करना है, इसलिए आपको ईजी टाइप के चैप्टर्स ही पढ़ना है, थोड़ा थोड़ा करके पढ़ना है, आपको रेगुलर लेक्चर देखना है। कैसे पढ़ना है आगे तो आपको बताऊंगा ही। और अगर आप ऑलरेडी स्टडी का हैबिट है तो आप एनिमल किंगडम और केमिकल बॉन्डिंग ये भी स्टार्ट कर सकते हो फर्स्ट वीक में। देखो ये जो टारगेट मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ ऑलमोस्ट एटीन नाइनटीन चैप्टर्स आपको इस मंथ करना है, बट कैसे करोगे आगे तो आपको बताऊंगा ही, पॉसिबल भी है, बस आपको सीरियस होकर करना है और ये चीज़ आप दिमाग से निकाल दोगे कि इतना पॉसिबल नहीं होगा। उसी के साथ वीक टू में आपको जो बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन करना है, इसमें आपको दो दिन लग जाएगा। प्लांट किंगडम आपको जो है इसमें भी दो दिन लग जाएगा, दो से तीन दिन लग सकता है। उसी के साथ एनिमल किंगडम आपको तीन दिन लग जाएगा। जितने आवर का लेक्चर है उसी के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। उसी के साथ केमिकल बॉन्डिंग आपको पूरा वीक करना होगा वीक टू में, अच्छे से करना जरूरी है बेसिक्स के लिए, और वेक्टर भी आपको पूरा वीक लग सकता है, ठीक है। बट ध्यान रहे कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पे फोकस करना है, उसके बाद जो जो टास्क करना जरूरी है कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए वो मैं आपको आगे बताता हूँ। कॉन्सेप्ट बिल्डिंग का और भी एक सही तरीका, बेटर तरीका मैंने स्टडी हैक्स वाले वीडियो में बता रखा है, तो स्टडी हैक्स वाले वीडियो को जरूर देख लो भाई, उसमें बहुत कुछ मैंने प्रोवाइड कर रखा है। उसके बाद वीक थ्री में आपको जो बायोमोलिक्यूल्स, इसमें आपको तीन दिन लग जाएगा। उसी के साथ ब्रीदिंग एक्सचेंज ऑफ गैसेस, इसमें आपको दो दिन लग जाएगा। मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स, इसमें आपको तीन दिन लग जाएगा। मोल कॉन्सेप्ट में आपको तीन दिन लग सकता है। डीएनए ब्लॉक आप दो दिन में कर लोगे, ये दोनों मिला के आप छह दिन दोगे, कोई दिक्कत नहीं, हो जाएगा। उसी के साथ आपको जो मोशन इन स्ट्रेट लाइन, ये आपको जो फिजिक्स से करना है। बेसिक्स वाले चैप्टर इंपॉर्टेंट है कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के लिए, आपको इसको फोकस करना जरूरी है। आप तो चार दिन में ही कंप्लीट कर सकते हो, बट आपको छह दिन देना है, क्योंकि पिछले वीक वाले चैप्टर्स को भी अच्छे से रिवाइज करना जरूरी है, ताकि आप कोई भी कॉन्सेप्ट भूलो नहीं। क्योंकि फिजिक्स को रिवीजन करने के लिए उतना टाइम नहीं मिलेगा, तो रेगुलर रिवीजन आपको करते रहना होगा। रिवीजन का प्रॉपर एक वीडियो लेकर आ जाऊंगा, कैसे आप नॉर्मल रिवीजन कर सकते हो, वीकली बेसिस पे कैसे करना है उसको देख लेना। उसी के साथ वीक फोर में आपको जो बॉडी फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन, इसमें आपको दो दिन लग जाएगा। न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, इसमें आपको दो दिन लग जाएगा। एनाटॉमी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स, इसमें आपको तीन दिन लग जाएगा। और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, इसमें आपको तीन दिन लग जाएगा। पी ब्लॉक का आपको जो ऑलमोस्ट हाफ कर लेना या फिर पूरा कर पाओ तो कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसी के साथ मोशन इन ए प्लेन, ये आपको जो है तीन से चार दिन लग जाएगा। बट ये सारे चैप्टर जो बिल्कुल बेसिक्स वाले हैं फिजिक्स के, अच्छे से क्लियर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। ये क्लियर कर लोगे तो आगे के सारे चैप्टर्स अच्छे से समझ में आएगा। तो ये बायो के टोटल इलेवन चैप्टर्स है जो कि आपको इस मंथ करने की कोशिश करना है, जिसमें से ऑलमोस्ट बहुत सारे चैप्टर्स ईजी टाइप के हैं, जैसे कि लिविंग वर्ल्ड, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन उतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है और उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है, तो अच्छे से करोगे हो जाएगा। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वहाँ से पढ़ लेना, जल्दी हो जाएगा। बायोलॉजी के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के लिए वीडियो आ जाएगा चैप्टर वाइज, ठीक है, उसको देख लेना। देखो अगर ये सारे चैप्टर्स आपको ज़्यादा लग रहे हैं तो आप सही अप्रोच से करोगे ना तो हो जाएगा। अप्रोच क्या रहना चाहिए, देखो शेड्यूल वाले वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है ऑनलाइन शेड्यूल के लिए, उस वीडियो को जाके देख लो, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको देख लो। उसमें मैंने प्रॉपर शेड्यूल बताया। उस शेड्यूल को हो सकता है कि इनिशियली फॉलो ना कर पाओ, तो ये 14 Days Challenge में आप ऑटोमेटिक हैबिट बिल्ड हो जाएगा। फिर थर्ड वीक से प्रॉपर फॉलो कर पाओगे, ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी करोगे, और ये होगा तभी जब आपका प्रॉपर माइंडसेट बनेगा। सोर्स यहाँ पे क्या होने वाला है, आरंभ बैच पिछले साल का पढ़ सकते हो या फिर इस बार का जो प्रेजेंट सीरीज स्टार्ट होने वाला है उससे भी फॉलो कर सकते हो। उसी के साथ लेक्चर का टाइमिंग क्या होने वाला है यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। शेड्यूल वाला वीडियो जरूर देख लेना। मॉर्निंग में आप दो से लेकर ढाई घंटा लेक्चर देखोगे, ठीक है। लेक्चर का टाइमिंग क्या होगा वो मैंने वीडियो में बता रखा है। आफ्टर लंच जो है एक से डेढ़ घंटा आप लेक्चर देखोगे। यहाँ पे आपका चेंजेस होगा, जैसे कि मंडे को आपने जो है जूलॉजी से रिलेटेड दो घंटा मॉर्निंग में लेक्चर देख लिया, तो आप जो है ट्यूसडे को आफ्टर लंच जो है जूलॉजी का लेक्चर देखोगे। इसमें आपका चेंजेस होते रहेगा। एक दिन मॉर्निंग में आप जूलॉजी का देखोगे, दूसरे दिन बोटनी का देखोगे। इसी तरह से आपका टाइमिंग चेंज होगा, इसी तरह से आप प्रॉपर बैलेंस कर पाओगे। उसी के साथ फिजिक्स जो है मॉर्निंग में दो से लेकर ढाई घंटे का लेक्चर देखना है। उसी के साथ केमिस्ट्री का टाइमिंग होगा इवनिंग में दो से लेकर ढाई घंटे का लेक्चर आपको देखना है। अपने अकॉर्डिंग डिसाइड करना कितना देख पाते हो, बट यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें का ध्यान में रखना है स्टडी से रिलेटेड। देखो सबसे पहले स्टडी में आपको क्या करना है, जैसे कि लेक्चर देखोगे तो लेक्चर प्रॉपर कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पे फोकस रखना है, अच्छे से ध्यान देना है। और यहाँ पे क्या करोगे, अगर दो घंटे का लेक्चर देख रहे हो, एक घंटे लेक्चर देखने के बाद फाइव मिनट्स का ब्रेक लोगे। ब्रेक में थोड़ा बहुत बॉडी को स्ट्रेच करके माइंड में रिकॉल करोगे कि आपने पूरे एक घंटे में क्या क्या पॉइंट समझा, पॉइंट वाइज रिकॉल करोगे। उसी के साथ आप चाहो तो लेक्चर देखने के दौरान एनसीईआरटी सामने रख सकते हो या फिर नोट्स के लिए आप बुलेट पॉइंट्स लिख सकते हो। अगर नोट्स नहीं है, नोट्स जुगाड़ कर लो, ज़्यादा बेटर रहेगा। नोट्स के लिए बुलेट पॉइंट लिख लोगे, अगर नोट्स जुगाड़ किया हुआ है तो उन्हीं नोट्स को मॉडिफाई कर सकते हो। उसी के साथ लेक्चर देखने के बाद, प्रॉपर दो घंटा लेक्चर देखने के बाद माइंड में दस मिनट देके पूरा रिकॉल करना कि पूरे लेक्चर में आपने क्या समझा। कॉन्सेप्ट बिल्डिंग का प्रॉपर तरीका स्टडी हैक्स वाले वीडियो में बता रखा है, उसको देख लो। लेक्चर देखने के बाद आप प्रॉपर एनसीईआरटी पढ़ोगे, लाइन बाय लाइन अच्छे से पढ़ना, हाईलाइटेड एनसीईआरटी आप जुगाड़ कर लो, ज़्यादा बेटर रहेगा। फिर जो आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे, बट एनसीईआरटी आपको फिजिक्स एंड फिजिकल केमिस्ट्री के लिए पढ़ने की जरूरत नहीं, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक और बायोलॉजी से रिलेटेड आपको जो एनसीईआरटी पढ़ना है। उसके बाद आपको जो क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, फिर पीवाईक्यूज करना है। अगर कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा, प्रॉपर एक्सप्लेनेशन देख के समझना है। और यहाँ पे अगर आपका कोई कॉन्सेप्ट डाउट हो रहा है, यानी कि प्रॉपर एक्सप्लेनेशन से भी समझ नहीं पा रहे हो, कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर नहीं हुआ है, तो कॉन्सेप्ट डाउट क्लियर करने के लिए आप शॉर्ट रिवीजन वाले वीडियोस को देख सकते हो। तो यूट्यूब में ही सेम वीडियो मिल जाएगा। उसी के साथ रिवीजन आपको करना जरूरी है। सोने से पहले दस से पंद्रह मिनट देके शॉर्ट नोट्स या फिर फ्लैश कार्ड्स के थ्रू रिवाइज कर सकते हो। और अर्ली मॉर्निंग आपको जो एक घंटा रिवाइज करना है कल जो पढ़े थे उससे रिलेटेड। शेड्यूल वाला वीडियो देख लो, वहाँ पे सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो कुछ इस तरह का आपका अप्रोच रहेगा। ये पूरे मंथ का आपका टारगेट होने वाला है। वीकली बेसिस पे क्या क्या करना है, नया नया चैलेंज आपको कुछ ना कुछ टास्क में प्रोवाइड करते रहूंगा मैं टेलीग्राम चैनल पे, तो उसको प्रॉपरली आप फॉलो करो, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। फाइव मंथ चैलेंज सीरीज को अगर फॉलो करना चाहते हो तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको चेकआउट कर सकते हो। बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.